पारुल त्यागिया उम्मीद बनाए रखें और अपने रास्ते बनाते रहें क्योंकि उम्मीद कभी हमें छोड़कर नहीं जाती हमी उम्मीद को छोड़ देते हैं मेहनत करते रहें फल मिलेगा ये वक्त है जनाब इसे हारा या जीता नहीं जाता बस सीखा जाता है तो चलिया ब्रुक कर लेते हैं आज की ताजा खबरों का पंजाब के सीम कैप्टन अमरिंदर सिंग की दिल्ली परेड जारी है आसीम अमरिंदर जनतम मंतर पर जाका कृशी कानूनों का विरोत कर रहे पंजाब कॉंग्रिस के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं से पहले कैप्टन मंगलवा को फिर सारे तीन खंटे तक खडगे कमेटी के सामने पेश हुए कमेटी ने कैप्टन को चुनावी वादो को पूरा करने के लिए फास्ट ट्रेक रणनीती बनाने का मश्वरा भी दिया तो कैप्टन ने पंजाब में अंद्रूनी कले के चलते पार्टी नेताओं की तरफ से हो रही बयानबासी का रोना रोया पार्टी में कैप्टन के सियासी विरोधी नवजोद सिंग सिद्धू ने सोंवा कॉमरिंदर सिंग पर बादल परिवार के साथ मिलका पॉलिटिकल बिजनिस चलाने का बड़ा आरोप लगाया था कैप्टन और सिद्धू कोले का कॉंग्रिस में मैरतन का सुरत जारी है पहले जो काम सोनिय गांधी की तीन सदस्य कमेटी ने किया वही अब पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी कर रहे हैं 21 जून को देश भर में हुए रिकॉर्ड वैक्सिनेशन पर अब सवाल उठने लगे हैं अरसल कॉंग्रिस के बड़े नेता पी चितमरम ने आरोप लगाया है कि सिर्फ रिकॉर्ड बनाने के लिए जमाखोरी की गई इसके साथ ही उन्होंने तंज कर से हुए कहा कि हो सकता है मैडिसिन का नोबल पुरुस का मोधी सरकार को दिया जाए चितमरम ने दावा किया कि रविवार को टीको को जमा किया गया और सोमवा को टीका करन का विश्व कीरती मान इस्थापित किया गया लेकिन इससे अगले दिन फिर से पुराने स्थिती रही उन्होंने केंदर पर कटाक्ष करते हुए कहा कि इसको लेकर मोधी सरकार को आश्टी के शेत्र में नोबल पुरुशकार मिल सकता है पूर्ववेतमंतरी ने ट्वीट करते हुए कहा कि रवीवार को जमा करो और सोववा को टीका करण करा दो और फिर मंगलवा को उसे इस्तिती में लोटाओ यही एक दिन में टीका करण का वेश्व कीरतीमान इस्तापित करने के पीछे का राज है सीम योगी आदितिनाथ के साथ बीजेपी कोर कमेटी की देर रात तक चरी बैचक में 2022 के विधानसमा चुनाव के लिए रोड मैप पर चर्चा की गई साथी बैचक में ये निर्ने भी लिया गया कि अगले साल के चुनाव में पार्टी का संगठन तीन सो पार के नारे के साथ चुनाव मैदान में उतरे गा सीम के साथ कोर टीम की मीटिंग में अगामी जुला पंच्रायत अध्यक्षपत के चुनाव को लेकर भी चर्चा हुई वहीं बीजेपी नेता अरुन सिंग ने साफ किया कि योगी अधितनाथ ही विधानसमा चुनाव में सीम कैंडिनेट होंगे बील संतोष और रादा मोखन सिंग की मौजूदगी में कोर कमेटी की बैठक के बाद अब यूपी बीजेपी कारयाले पर हल चल बढ़ गई है यूपी के मिर्जपूर से आने वाले बीजेपी के राष्ट्रिय महासचेव अरुन सिंग ने कहा कि योगी अधितनाथ अच्छा काम कर रहे हैं जैपूर पहुंचे अरुन सिंग ने बात करते हुए बताया कि और साफ कर दिया कि विधानसवा चुनाव तक उन्हें बदलान रही जाएगा इसके साथ विधानसवा चुनाव में भी योगी अधितनाथी बीजेपी का चेहरा हों गई भारतिय वायसेना पहली बार अमेरिकी नौसेना के साथ हिंद महसागर में सामरिक महत्व को एक बड़ी एकससाइस करने जा रही है दो दिवसिया यानि की 23 और 24 जून ये इस नौसेना अभ्यास हिंद महसागर में किया जाएगा भारतिय वायसेना की तरफ से सुखुई और जगवार फाइटर जेट्स के अलावा इवेक्स, टोही विमान और रिफ्यूलर्स हिस्सा ले रहे हैं वहीं अमेरिकी नौसेना की तरफ से रेनौल्ट ग्रीगन केरियर स्ट्राइक ग्रूप हिस्सा ले रहा है बता दें भातिय वायसेना के मुताविक अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक आउट्रीच एक्सिसाइज त्रिवेंदरम से दक्षिनी कमान के जिम्मदारी शेत्रों में खुने जा रही है लेकिन ऐसी गभियास में वायसेना की चार कमांड से फाइटर जेट्स और टोही विमान हिस्सा ले रहे हैं बता दें एक्सिसाइज भी त्रिवेंदरम से सटे स्वंदर में ही की जाएगी वहीं वायुसेना के मुताबक अमेरिकी नौसेना के केरियर स्ट्राइक ग्रूप में एरक्राफ्ट केरियर यूएसेस रोनाल्ड रीगन के अलावा मिसाइल डेस्ट्रॉयर यूएसेस होसले के अलावा और गाइड़ेट मिसाइल क्रूजर यूएसेस सीलो हिस्सा ले रहे हैं वर्ल्टेस्ट टेंपेंशिप के फाइनल में टीम इंडिया ने न्यूसिलाइन की पहली पारी को 200 रंचस रनों से समेच दिया न्यूसिलाइन को इस स्कोर पस समेचने में तेज गेंदबाज मुहमद शमी का एहम ग्योगदान रहा उन्होंने 76 रंद देकर कीवी टीम के चार बलेबाजों को पवेलियन भेज दिया न्यूसिलाइन टीम का स्कोर एक समय 101 था और ये मजबूत इस सिती में थी लेकिन पांच में दिन के पहले सत्र में शमी ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए मैच में टीम इंडिया की वापसी कराई शमी ने दिन के पहले सत्र में रॉस टेलर और बीजे वाटलिंग का विकेट भिग लिया उन्होंने दूसरे सत्र में भी अपनी गेंदवाजी का जल्बा दिखाया लंच के बाद सत्र में शमी ने, कॉलिन ग्रेंट हूँ और काइल जमिनसन का विकेट प्लेकर टीम इंडिया को दो बड़ी सपलता दिलाई तो ये थी आज की कुछ ताज़ा खबरे, बाकि चुस्त रहिए, मस्त रहिए, सुस्त रहिए और जुड़े रहिए निज्वल इंडिया के साथ और देखिए देश दुनिया की खबरे एक नए अंदास के साथ, नवस्कार